हमारे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सभी को मेरा नमस्कार, राधे राधे। तो देखिए, सर्दियाँ आ चुकी हैं। सर्दियों में कान्हा जी को बहुत ठंड लगती है। अगर आपके कान्हा जी ठंडे पड़ जाते हैं, आप उन्हें छू कर देखिए तो आप उनकी मालिश कीजिए। देखिए, सरसों के तेल में अजवाइन डालकर पहले गर्म कर लीजिए, क्योंकि सरसों का तेल ठंडा होता है, अजवाइन डालने के बाद वो फ़ायदा करता है। तो देखिए, यहाँ मेरे लड्डू गोपाल सो कर उठे हैं। यहाँ सोकर उठने के बाद पहले मैं उनके नाइट के कपड़े उतार लूँगी। उसके बाद देखिए, वूलन कपड़ा बिछाकर या फिर एकदम सॉफ्ट कपड़ा बिछाकर हम लड्डू गोपाल की मालिश करेंगे। आप चाहें तो गर्म इत्र से भी कर सकते हैं। यहाँ मैंने सरसों को तेल गर्म करके अजवाइन डाल के उससे कर रही हूँ, क्योंकि वह बहुत फ़ायदा करता है। देखिए, यहाँ पहले करेंगे हम लाला के पैरों की मालिश। जब ज़्यादा ठंड हो जाती है तो मैं भी करती हूँ। अगर आपके भाव ऐसे हैं अपने बच्चे जैसे तो आप भी अपने लड्डू गोपाल की मालिश करें। और जब शीतकाल जाड़े हों तो सामने हीटर चला लें। अभी इतने जाड़े नहीं है कि मैं सामने हीटर चला कर करूँ, या फिर धूप निकलती है जब ज़्यादा ठंड पड़ती है तो आप ऊपर छत पर धूप में ले जाकर भी मालिश कर सकती हैं, क्योंकि मैं भी छत पर धूप में ले जाकर ज़्यादा सर्दियों में मालिश करती हूँ। तो देखिए, इस तरीके से हम बारी बारी स्टेप बाय स्टेप मालिश करेंगे लड्डू गोपाल की। आप अच्छे से हाथ की, पैर की सब जगह मालिश करें। जब रात का टाइम होता है तो लड्डू गोपाल के पास जैसे ज़्यादा जाड़े होते हैं तो हम अपने लिए हीटर जलाते हैं। ऐसे ही लड्डू गोपाल के मंदिर से थोड़ा आगे सावधानी से आप हीटर जला दें या अंगीठी जला दें। मैं तो अंगीठी जलाती हूँ जब ज़्यादा सर्दियाँ पड़ती हैं, तो आप भी अपने लाला के लिए इस तरह की अंगीठी वगैरह जला सकते हैं। देखिए, इस तरीके से हम हाथ की, पैरों की अच्छे से मालिश करेंगे। और मालिश करने के बाद आपको तुरंत नहीं नहलाना है। मालिश के एक घंटे बाद आप लड्डू गोपाल को कोई भी कपड़ा पहनाकर या रूमाल ही ले लें आप, जो वूलन रूमाल होता है, मैं भी वूलन रूमाल से ही ढक रही हूँ, तो वूलन रूमाल लेके एक घंटे हम उन्हें सुला देंगे, उसके बाद उनको नहलाएंगे। तो यहाँ देखिए, मैंने हाथों की, पैरों की, चेहरे की सब मालिश कर ली है। अब मैं करूँगी अपने लाला की सबसे बाद में सिर की मालिश। देखिए, बालों की मालिश कराने में लड्डू गोपाल को बड़ा ही आनंद आता है। तो देखिए, इस तरीके से मेरी मालिश तो अब हो चुकी है, बस फेस की कर रही हूँ थोड़ी सी। इसके बाद देखिए, अब करेंगे हम लाला के सिर की मालिश। तो इस तरीके से जैसे हम अपनी बच्चों की करते हैं उसी तरीके से हमें लाला की मालिश करनी है।
देखिए यहाँ पर मैं हमारा लाला आराम से करा रहा है। देखिए इस तरीके से अच्छे से मालिश करें। आप चाहें तो देखिए इत्र आते हैं मार्केट में सर्दियों के जो गर्म रहते हैं, आप इत्र से भी मालिश कर सकते हैं, लेकिन मैं पुरानी चीज़ों में ज़्यादा विश्वास रखती हूँ। जिस तरीके से हम पले हैं मैं उसी तरीके से अपने कान्हा जी के लिए सरसों का तेल और अजवाइन से मालिश करती हूँ। देखिए इस तरीके से हम मालिश करके अपने कान्हा को, या तो आप पिलो ले लीजिए, मेरे पास छोटे छोटे पिलो हैं, पर इस टाइम मैंने रूमाल लगा रखा है। इस तरीके से खूब अच्छे से मालिश कर लें लड्डू गोपाल की। थोड़ी सर्दियाँ और आएंगी फिर तो आप धूप में ऊपर छत पर ले जाएं, वहीं स्नान कराएं और स्नान कराने के बाद वहीं चारपाई पे बिस्तर लगा के इनको धूप में ही बिठा दें, वहीं पे आप भोजन वोजन कराएं। सर्दियों की दिनचर्या अगर आप कहेंगे तो मैं फुल डे दिनचर्या सर्दियों की डाल दूँगी। अब देखिए मैंने इनको रूमाल में ढककर अब मैं इनको लिटा दूँगी इस तरीके से, थोड़ा सा सुलाना पड़ेगा इनको। अब इस तरीके से सो जाएंगे और एक घंटे बाद मैं इनको स्नान कराऊंगी। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर अवश्य करें।